नमस्कार and welcome to esmartereveryday channel. दोस्तों, साउथ सेंट्रल रेलवे में अप्रेंटिस की वैकेंसी यहां पर आ चुकी है और इसमें अप्रेंटिस आपको क्यों करना चाहिए, देखिए दोस्तों, आप सभी को पता है कि रेलवे ग्रुप डी में जो वैकेंसी आती हैं उसमें दोस्तों अप्रेंटिस को भी यहाँ पर प्रेफरेंस वगैरह दिया जाता है और जो आईटीआई वगैरह किए हैं उनको भी दोस्तों ग्रुप डी में यहाँ पर प्रेफरेंस वगैरह यहाँ पर आने वाली वैकेंसियाँ जो है तेईस चौबीस में, उसमें दोस्तों यहाँ पर आपका सभी के लिए जो यहाँ पर आई वगैरह जो यहाँ पर अप्रेंटिस ट्रेनिंग वगैरह करेंगे उनको दोस्तों बहुत ज़्यादा यहाँ पर बेनिफिट यहाँ पर होने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको साउथ सेंट्रल रेलवे में अप्रेंटिस करने का मौका यहाँ पर मिल रहा है। तो इसके लिए दोस्तों आपको रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में आपको पूरा यहाँ पर समझाऊंगा कैसे कैसे क्या रजिस्ट्रेशन कर, कैसे कैसे रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा और आपको इसमें कौन कौन से ट्रेड में वैकेंसियाँ निकाली गई है और कौन कौन से स्टेट को भरने के लिए यहाँ पर मौका मिल रहा है। ठीक है, तो ए टू जेड जानकारी जानने के लिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करके रखें, क्योंकि आपको इस चैनल पर hundred percent authentic and genuine निकली गवर्नमेंट भर्ती के बारे में ही जानकारी दी जाती है। ठीक है, तो सबसे पहले डेट यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं 30 दिसंबर 2022 को ही ये नोटिस यहाँ पर पब्लिश हुआ है चुका है। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, 30 दिसंबर से फॉर्म भरना चालू हो चुका है और 19 जनवरी 2023 तक दोस्तों यहाँ पर फॉर्म जो है फिलअप किए जाएंगे। ठीक है, अब बात करें दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन वगैरह दिया गया है, तो इसको आपको देख लेना है। इसके अलावा हम बात करेंगे जो साउथ सेंट्रल रेलवे जुडिशरी के अंतर्गत कौन-कौन से यहाँ पर स्टेट को यहाँ पर रखा गया है और डिस्ट्रिक्ट इसमें कौन-कौन से आ जाते हैं, उसी डिस्ट्रिक्ट का आपका डोमिसाइल होना चाहिए, तभी दोस्तों आप जो है साउथ सेंट्रल रेलवे के लिए एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर इससे अप्रेंटिस करने का मौका भी आपको यहाँ पर मिलेगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे तेलंगाना। तेलंगाना के सभी स्टेट को इसमें रखा गया है। इसके प्रकार से आंध्र प्रदेश देख सकते हैं, इसके अलावा महाराष्ट्र में यहाँ पर आप देख सकते हैं इन इन डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पर रखा गया है। इसी प्रकार से कर्नाटका हो गया, इसके बाद तमिलनाडु में यहाँ पर वेल्लोर हो गया, मध्य प्रदेश में दोस्तों यहाँ पर बुरहानपुर हो गया और यहाँ पर खांडवा हो गया। ठीक है, तो जो ये जो डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर देख सकते हैं पूरे छः डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर जो है साउथ सेंट्रल रेलवे के अंतर्गत यहाँ पर रखे गए हैं और इसी डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत जो भी यहाँ पर स्टेट आते हैं उसी स्टेट के बच्चे जो है यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। ठीक है, और यहाँ पर मान लीजिए उस स्टेट के अगर आप नहीं आते हैं और दूसरे स्टेट के रहने वाले हैं तो आने वाली जो भी वैकेंसियाँ हैं रेलवे में, तो इस चैनल को आपको सब्सक्राइब करके रखना है ताकि जो भी रेलवे में वैकेंसियाँ हैं तो मैं आपको वीडियो बनाऊं तो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से सूचना प्राप्त हो सके और उसके लिए दोस्तों आप फॉर्म फिलअप कर पाएँ। ठीक है, तो चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करके रखें। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर पूरा यहाँ पर यूनिट बता रखा है, टोटल यहाँ पर 35 यूनिट यहाँ पर रखे गए हैं साउथ सेंट्रल रेलवे के। ठीक है, तो इसी इसी यूनिट में आपका यहाँ पर सिलेक्शन वगैरह होता है, तो इसमें ही आपको जो अप्रेंटिस करने का मौका जो है आपको यहाँ पर दिया जाएगा।
अब इसमें ट्रेड के बारे में हम बात कर लें तो ट्रेड दोस्तों टोटल यहाँ पर 11 ट्रेडों को यहाँ पर शामिल किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एसी मैकेनिक्स हो गया, carpenter, diesel mechanics, electrician, electronics mechanics, fitter, machinist और इसी प्रकार से यहाँ पर पेंटर, वेल्डर को भी रखा गया है, ठीक है। टोटल हम पोस्ट की बात करें तो 4103 यहाँ पर कुल वैकेंसी यहाँ पर रिलीज किया गया है, ठीक है। इसके अलावा एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर टेंथ पास के साथ साथ अगर आपने आईटीआई किया है तो अप्लाई कर सकते हैं और टेन प्लस टू भी किया हुआ है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और आईटीआई चाहे आपने एनसीवीटी से किया हो चाहे एससीवीटी से, दोनों कंडीशन में आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। और इसमें दोस्तों आपका यहाँ पर जो है सिलेक्शन जो है रिटर्न बेस्ड पे नहीं होता है, जो भी आपके मार्क्स है उसी के आधार पर यहाँ पर होता है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको फॉर्मूला यहाँ पर बता देता हूँ कि तो यहाँ पर मान लीजिए आपके दसवीं में आए हैं साठ परसेंट सपोज कीजिए, और आपके आईटीआई में भी आ गए यहाँ पर साठ परसेंट, ठीक है। तो दोनों को आपको ऐड करना है, ऐड करने पे कितने मार्क्स हो गए 120, और इसको आपको यहाँ पर 50 परसेंट कर देंगे तो इसका आधा हो जाता है 50 परसेंट, यहाँ पर बता भी रखा होगा 50 परसेंट मार्क्स एग्रीगेट। तो यहाँ पर दोस्तों इसको आधा कर देंगे तो आपका यहाँ पर 60 परसेंट हो जाता है। तो यही आपको मेरिट में काउंट किया जाएगा, ठीक है। तो आपका कितना परसेंट बन रहा है दोनों को ऐड करने के बाद हाफ कर देंगे, तो ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। इसके अलावा जो डिप्लोमा वाले कैंडिडेट है वो इसमें फॉर्म फिलअप ना करें, डिप्लोमा वाले जो है इसमें एलिजिबल नहीं है, ठीक है। एज के बारे में बात करें तो एज दोस्तों आपका जो है पंद्रह से यहाँ पर पंद्रह से यहाँ पर जो है चौबीस वर्ष तक कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों जो एज का कैलकुलेशन है तीस दिसंबर दो हज़ार बाईस तक किया जाएगा। और एस सी एस टी को यहाँ पर पाँच साल का एज में रिलैक्सेशन मिलता है, ओबीसी को तीन साल का एज में रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया जाता है और P D P W B D candidate को दस साल का यहाँ पर एज में रिलैक्सेशन वगैरह यहाँ पर दिया जाता है। एक्स सर्विसमैन को भी दस साल का एज में रिलैक्सेशन। ऑफ सिलेक्शन मैंने आपको बताई दिया दोस्तों, आपका किसी प्रकार का कोई भी एग्जाम नहीं है, जो भी आपका सिलेक्शन होगा मेरिट बेस्ड यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है, ठीक है। पर क्लियर दोस्तों यहाँ पर मेंशन भी कर दिया गया है 6.4 में यहाँ पर देखेंगे कि there will be no written test और वाइवा, ठीक है। किसी प्रकार का कोई रिटन टेस्ट नहीं है, ना वाइवा वगैरह कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब बात कर ले दोस्तों इसमें फीस आपको कितनी देनी है। फीस मात्र यहाँ पर सौ रुपये यहाँ पर आपको पेमेंट वगैरह करना होगा। और यहाँ पर दोस्तों जो पेमेंट है आप एसबीआई इंटरनेट बैंकिंग या अदर कोई भी SBI debit card credit card के माध्यम से आप इसका पेमेंट वगैरह यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी प्रोसेस यहाँ पर पेमेंट का पूरा मेथड यहाँ पर बता रखा है। पहले दोस्तों यहाँ पर डॉक्यूमेंट देख सकते हैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट जो है आपको यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करते समय आपको अपलोड करने होंगे। तो यहाँ पर दोस्तों पूरे डॉक्यूमेंट की लिस्ट यहाँ पर दी गई है। टेंथ की मार्कशीट हो गया, proof of date of birth certificate, इसके अलावा आईटीआई सर्टिफिकेट हो गया, एनसीवीटी एससीवीटी जो भी आपने आईटीआई किया है उसका यहाँ पर सर्टिफिकेट, एससी एसटी सर्टिफिकेट, और ये जो सर्टिफिकेट आप अपलोड करेंगे एससी एसटी जो इन्होंने प्रोफॉर्मा बता रखा है एनेक्सर ए में बताया हुआ है, तो उसी फॉर्मेट में आपको एससी एसटी सर्टिफिकेट या ओबीसी सर्टिफिकेट आप जिस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं उस कम्युनिटी का दोस्तों यहाँ पर जो है आपका यहाँ पर उस फॉर्मेट में ही आपको ये कास्ट सर्टिफिकेट जो है अपलोड करना होगा, ठीक है। तो कास्ट सर्टिफिकेट जानने के लिए नीचे स्क्रॉल करके जाएंगे तो यहाँ पर एस सी एस टी का फॉर्मेट यहाँ पर दिया गया है, इसी फॉर्मेट में आपका कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। ओबीसी वालों को यहाँ पर देख सकते हैं, अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए यहाँ पर देख सकते हैं। तो पूरी यहाँ पर जो फॉर्मेट है इसी फॉर्मेट में आपका कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर आपको अपलोड करना होगा, ठीक है। तो ये कास्ट सर्टिफिकेट दोस्तों अगर आपके पास नहीं है तो आप जाके अपने ब्लॉक या अनुमंडल से यहाँ पर बनवा सकते हैं, एक से दो दिन में यहाँ पर बन जाता है, ठीक है। अब बात करें आपको अप्लाई कैसे करना है, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करते ही दोस्तों आप इसके रजिस्ट्रेशन पोर्टल पे पहुंच जाएंगे। देख सकते हैं साउथ सेंट्रल रेलवे, और यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर ओपनिंग डेट, क्लोजिंग डेट भी यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है। कोई भी क्यूरी और कॉन्टैक्ट हेल्पलाइन नंबर यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है, ईमेल आईडी यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है। और यहाँ पर इसका नोटिफिकेशन, फुल नोटिफिकेशन जो अभी आपने देखा उसको डाउनलोड करने के लिए इस पर आप क्लिक करके इसका फुल नोटिफिकेशन वगैरह जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी सारी जानकारी यहाँ पर दी गई है कि क्या क्या चीज़ें जो है आपको अपलोड करना होगा। नीचे जाने पे स्क्रॉल करने पे दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन दिएगा न्यू रजिस्ट्रेशन, इस पर क्लिक करके आपको फॉर्म फिलअप करना होगा, तो इस पर क्लिक कर देंगे दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है ये यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो चुका है। सिंपली दोस्तों अपना स्टेट यहाँ पर सेलेक्ट करना है, जो भी स्टेट इसके इसके अंतर्गत रखे गए हैं वही स्टेट यहाँ पर शो करेगा। तो जैसे कि आप जिस स्टेट के रहने वाले हैं वो स्टेट आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि मध्य प्रदेश आपने सेलेक्ट किया और उसके अंतर्गत दो ही सिटी रखा गया है, बुरहानपुर और यहाँ पर खांडवा। तो जो भी आप जहाँ के भी हैं वहाँ का आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा और जहाँ पर भी है उसका डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पर एड्रेस प्रूफ जो है ये अपलोड करना होगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, यहाँ पर पासवर्ड एंटर करेंगे। आठ से सोलह डिजिट का आपको पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट करना होगा, स्मॉल कैपिटल और स्पेशल कैरेक्टर ऐड करके। उसके बाद कंफर्म करेंगे। उसके बाद I am not a robot वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, generate registered and send OTP वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पे और ईमेल आईडी पे ओटीपी सेंड होगा। तो ओटीपी को डाल के यहाँ पर वेरीफाई कर लेना है, फिर आगे के फॉर्म यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। पेमेंट वगैरह करने के बाद यहाँ पर पूरा कंप्लीट यहाँ पर माना जाएगा कि आपका फॉर्म जो है सफलतापूर्वक यहाँ पर सबमिट हो गया है, ठीक है। तो इसी प्रोसेस को यहाँ पर फॉलो करना है। फिर भी कोई दिक्कत आ रही है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर यहाँ पर अपना सवाल पूछिएगा, मैं उसका उत्तर जरूर दूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को अपने साथियों तक जरूर शेयर कीजिएगा और इसी प्रकार की ऐसी ऑथेंटिक एंड जेन्युइन अपडेट के लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है।